कॉन्ग्रेचुलेसन अभि शर्मा, आपके लिए यहाँ पर सौ रुपये पेटीएम कैश मिल जाएगा। आप अपना नंबर दोस्तों शेयर कर दीजिएगा हमारे इंस्टा पर, या आप शेयर कर सकते हो यहाँ पर दोस्तों, यहाँ पर भी आप कमेंट में भी शेयर कर सकते हो। उसके अलावा इनको बड़ी अच्छी टक्कर दी पीयूष केसरी ने। जी हाँ दोस्तों, पीयूष केसरी ने बड़ी अच्छा अच्छी टक्कर दी हो। और आज का क्वेश्चन क्या होने वाला है वो हम इस वीडियो में देखने वाले हैं, तो आप वीडियो के साथ बने रहिएगा। आज आप एक सिंपल क्वेश्चन हम पूछने वाले हैं दोस्तों, क्वेश्चन पूछेंगे आज के इस वीडियो में, आप उसका आंसर देकर इजीली हंड्रेड रुपये पेटीएम कैश आप जिस वे से भी लेना चाहते हो उस वे से आपके लिए मिल जाएंगे। फोन पे, पेटीएम या गूगल पे, जिस तरीके से आप लेना चाहते हो उस तरीके से मिल जाएंगे। बस आप वीडियो पूरी देखिएगा और क्वेश्चन का सही आंसर दीजिएगा। तो चलिए बात करते हैं यहाँ पर इस वीडियो में हम डिटेल से कवर करने वाले हैं जो चेन्नई और आ, दोस्तों सनराइजर्स हैदराबाद का मुकाबला होने वाला है इसके बारे में। तो चलिए सबसे पहले बात करते हैं यहाँ पर वेन्यू के बारे में। वेन्यू के बारे में यदि बात की जाए तो आप यहाँ पर देख सकते हो अरुण जेटली स्टेडियम में मुकाबला, दिल्ली में मुकाबला होने वाला है दोस्तों, जो कि एक एवरेज स्कोरिंग विकेट है आपके लिए हम यहाँ पर दिखा देते हैं। टोटल यहाँ पर तिहत्तर मुकाबले खेले गए, इनमें से पहले बल्लेबाजी करने वाली टीम ने चौंतीस मुकाबले और सेकंड बल्लेबाजी करने वाली टीम ने उनतालीस मुकाबले विन कर कर दिए। यदि बात की जाए एवरेज स्कोर के बारे में तो आप यहाँ पर देख सकते हो एक सौ चौंसठ यहाँ पर एवरेज स्कोर निकल कर आता है। थोड़ा ऊपर नीचे हो सकता है दोस्तों, एवरेज स्कोर एक हम आपके लिए आइडिया देते हैं। यदि यहाँ पर हाईएस्ट टोटल के बारे में बात की जाए तो दो सौ इकतीस है, वहीं बात की जाए लोएस्ट टोटल यहाँ पर छियासठ है। दोनों ही दिल्ली के हैं, क्योंकि दिल्ली का होम ग्राउंड है दोस्तों, तो दोनों ही स्कोर यहाँ पर दिल्ली के हैं, हाई स्कोर भी और लोएस्ट स्कोर भी। यहाँ पर यदि स्कोरिंग पैटर्न के बारे में बात की जाए तो आप यहाँ पर देख सकते हो एक सौ पचास और एक सौ पचास से नीचे नीचे आप देख सकते हो यहाँ पर इक्कीस बार बना है, एक सौ पचास से लेकर एक सौ उनहत्तर तक की इक्कीस बार। तो संभवतः दोस्तों एक सौ पचास से एक सौ इक्कीस तक, एक सौ उनहत्तर तक आपके लिए स्कोर देखने को मिल जाए। वहीं बात की जाए एक सौ सत्तर से एक सौ नवासी अठारह बार स्कोर देखने को मिला है, वहीं वन नाइन्टी प्लस आपके लिए मात्र तेरह बार स्कोर देखने को मिला है। यदि हेड टू हेड के बारे में बात की जाए तो आप यहाँ पर देख सकते हो टोटल पंद्रह खेले गए, इनमें से चेन्नई ने दोस्तों कमाल किया है, ग्यारह मुकाबले विन किए हैं। यहाँ पर सनराइजर्स हैदराबाद ने मात्र चार मुकाबले विन किए हैं। दोस्तों जैसा कि आप पिछले तीन से चार मैचों से देख रहे हो, जो हम बोल रहे हैं दोस्तों कौन जीतेगा वो ही हो रहा है। और दोस्तों टीम की जो प्रिडिक्शन है वो भी बिल्कुल एकदम सही बैठ रही है। आप यहाँ पर देख सकते हो लास्ट मैच में मैंने बताया था कि आपके लिए आरसीबी के चांसेस हैं जीतने के। इस मैच में दोस्तों थोड़ा जो माइल्डली बेनिफिट मिलेगा वो चेन्नई सुपर किंग्स के पास रहने वाला है। तो चलिए बात करते हैं दोनों ही टीमों की संभावित ग्यारह बैटिंग ऑर्डर के बारे में। यहाँ पर सबसे पहले बात करते हैं ऋतुराज गायकवाड़ की। लास्ट के दो मैचों से उन्होंने फॉर्म में वापसी की, आप देख सकते हो चौंसठ बनाए, उसके बाद इन्होंने तैंतीस रन बनाए। फैफ डु प्लेसिस के बारे में बात करें, लगातार अच्छी फॉर्म दिखा रहे हैं दोस्तों। इनके खिलाफ इन्होंने ग्यारह मुकाबले खेले, उसमें दो सौ आठ रन बनाए, लगभग तेईस का इनका एवरेज है। और दोस्तों एक बात बता दूं, इनका जो रिकॉर्ड है ना फैफ डु प्लेसिस का, वो थोड़ा डिसमिस होता है किसके खिलाफ, राशिद खान के खिलाफ। राशिद खान के खिलाफ दोस्तों इतनी अच्छी बल्ले इतनी अच्छी बल्लेबाजी नहीं कर पाते, जबकि दोस्तों ये भुवनेश्वर कुमार के खिलाफ काफी अच्छी बल्लेबाजी करते हैं। भुवनेश्वर कुमार की इन्होंने उनतालीस गेंद में सैंतालीस रन बनाए और एक भी बार आउट नहीं हुए हैं। जी हाँ दोस्तों, कमाल की बात यह है कि एक भी बार आउट ये नहीं हुए हैं। बात करें सुरेश रैना की, सुरेश रैना नंबर तीन पर बल्लेबाजी करते हुए नजर आ जाएंगे यदि मोइन अली नहीं खेलते तो। जी हाँ दोस्तों, यदि मोइन अली नहीं खेलते तो सुरेश रैना आपके लिए नंबर तीन पर बल्लेबाजी करते हुए नजर आ जाएंगे। मोइन अली खेलेंगे तो उसके बारे में अपडेट आपके लिए हमारे Telegram channel पर प्रोवाइड करा दी जाएगी। दोस्तों सुरेश रैना स्ट्रगल करते हुए नजर आते हैं राशिद खान के खिलाफ। राशिद खान की चौंतीस गेंदों में इन्होंने छियालीस रन जरूर बनाए, लेकिन राशिद खान ने भी इन्हें तीन बार आउट किया है। इस बात को आप ध्यान में रखकर चलिएगा। उसके अलावा दोस्तों ये भुवनेश्वर को अच्छा खेलते हैं और सभी को लगभग अच्छा ये खेलते हैं। तेरह मैचों की तेरह इनिंग्स में चार सौ पैंतालीस रन बनाए और सैंतीस का इनका एवरेज है। जी हाँ दोस्तों, इस बात को आप ध्यान में रखकर चलिएगा। इसके अकॉर्डिंग आप ग्रैंड लीग में अपने आने कैप्टन वाइस कैप्टन भी चूज कर सकते हो। अंबाती रायडू दोस्तों अच्छी बल्लेबाजी करते हैं और अच्छे दोस्तों इनके रिकॉर्ड भी इनके खिलाफ अच्छे हैं। आप यहाँ पर देख सकते हो आठ मैच में दो सौ नब्बे रन बनाए और देख, देख सकते हो आप यहाँ पर अट्ठावन का इनका एवरेज है। तो दोस्तों आप अंबाती रायडू को अपनी टीम में ट्राई कर सकते हो। उसके अलावा रविंद्र जडेजा लास्ट मुकाबले में दोस्तों क्या इनिंग्स खेल कर दी थी, एक ओवर में सबसे ज्यादा रन इन्होंने सैंतीस बनाए थे, हालांकि वो पिछले रिकॉर्ड के बराबरी की थी, लेकिन शानदार बल्लेबाजी की। उसके अलावा तीन विकेट भी इन्होंने निकाले, तो आपके लिए इंपॉर्टेंट प्लेयर हो जाते हैं, आप इन्हें अपनी टीम में ट्राई कर सकते हो। दोस्तों गेंदबाजी से इतना अच्छा प्रभावित इन्होंने इनके खिलाफ नहीं किया है, लेकिन आप इन्हें अपनी स्मॉल लीग की टीम में ट्राई कर सकते हो करंट फॉर्म के हिसाब से, और ग्रैंड लीग की टीम में एक आध में कैप्टन वाइस कैप्टन भी ट्राई कर सकते हो। महेंद्र सिंह धोनी ये दोस्तों भुवनेश्वर कुमार के खिलाफ अच्छी बल्लेबाजी की है। जी हाँ दोस्तों, एक भी बार आउट नहीं हुए और उनचास गेंदों में सतासी रन बनाए। दोस्तों इस स्टैट्स को ध्यान रखकर आप ग्रैंड लीग की दो से तीन टीम में आप इन्हें रख सकते हो। कैप्टन वाइस कैप्टन ट्राई बिल्कुल मत कीजिएगा क्योंकि गोबर प्लेयर हैं। मैं स्पष्ट बोलता हूं, भले किसी को बुरी लगे या भली लगे, गोबर प्लेयर हैं, कैप्टन वाइस कैप्टन बिल्कुल ट्राई मत करिएगा। ड्वेन ब्रावो दोस्तों जैसे जैसे इनकी उम्र बढ़ी है गेंदबाजी इनकी कमजोर होती गई, क्योंकि वो परफेक्ट यॉर्कर नहीं है, फास्ट दोस्तों बाउंसर नहीं है, स्लोअर फेंकते हैं, तो स्लोअर इनकी हर कोई पिक कर ले रहा है, तो आप स्मॉल लीग में इन्हें अवॉइड कर सकते हो, बाद बाकी ग्रैंड लीग में आप इन्हें ट्राई कर सकते हो। सैम कुरन दोस्तों ये आपके लिए एक्स फैक्टर हो सकते हैं ग्रैंड लीग में। जी हाँ दोस्तों, ग्रैंड लीग में एक्स फैक्टर हो सकते हैं। स्मॉल लीग में आप ट्राई करना चाहे तो कर सकते हो, क्योंकि पूरे चार ओवर कर कर देने वाले हैं, तो आप एज अ बॉलर ही आप इन्हें अपनी टीम में ट्राई कर सकते हो। और बल्लेबाजी दोस्तों यदि इनका टॉप ऑर्डर कोलैप्स होता है तो इनकी बल्लेबाजी आएगी। हालांकि अभी इनका टॉप ऑर्डर है दोस्तों वो काफी अच्छा चल रहा है, तो संभवतः इनकी बल्लेबाजी ना आए। अब बात करते हैं शार्दुल ठाकुर। शार्दुल ठाकुर ज्यादातर डेथ ओवर में अपनी गेंदबाजी करने वाले हैं, तो साथ शार्दुल ठाकुर को आप अपनी टीम में ट्राई कर सकते हो। चांसेस बढ़ जाते हैं दोस्तों डेथ ओवर में गेंदबाजी करता है उसके विकेट लेने के। डेथ ओवर में सैम कुरन और शार्दुल ठाकुर इनके लिए गेंदबाजी करेंगे। उसके अलावा बात करें दोस्तों यहाँ पर दीपक चाहर, यदि विकेट में स्विंग होगी तो दोस्तों इन्हें विकेट मिलेंगी। जी हाँ दोस्तों, यदि विकेट में स्विंग होगी तो इन्हें विकेट मिलेंगे, अदरवाइज इन्हें विकेट नहीं मिलेंगे। दोस्तों आपके लिए पिच की जो अपडेट आएगी वो आफ्टर टॉस हमारे Telegram channel पर मिल जाएगी आपके लिए, तो प्लीज आप टेलीग्राम से जुड़ जाइएगा। उसके अलावा इमरान ताहिर, इमरान ताहिर इनके खिलाफ इंपैक्ट डाल सकते हैं। लास्ट मुकाबले में इन्होंने दो विकेट निकाले, उससे पहले दोस्तों इन्हें खिलाया नहीं गया था IPL में, ये IPL का रिकॉर्ड नहीं है दोस्तों। उसके अलावा इनके खिलाफ दो मैच में दोस्तों इन्होंने दो विकेट निकाले हैं। तो इमरान ताहिर को आप अपने ग्रैंड लीग की टीम में ट्राई कर सकते हो, स्मॉल लीग की टीम हम तैयार कर कर आपके लिए देंगे। और आफ्टर टॉस दोस्तों जो फाइनल टीम आएगी वो भी आपके लिए टेलीग्राम पर मिल जाएगी, तो आप बिल्कुल टेंशन मत लीजिएगा, आप यहाँ पर आइडिया लीजिएगा और अपने से टीम तैयार करने की कोशिश करिएगा। अब बात करते हैं सनराइजर्स हैदराबाद के बारे में। डेविड वार्नर जॉनी बेयरस्टो के साथ ओपन करती हुई नजर आ जाएंगे। जॉनी बेयरस्टो बहुत अच्छी बल्लेबाजी कर रहे हैं, आप इन्हें अपनी टीम में ट्राई कर सकते हो। और डेविड वार्नर तो हमेशा से IPL में अच्छी बल्लेबाजी करते ही करते हैं। हालांकि अभी तक ज़्यादा बड़ा स्कोर नहीं किया, लेकिन संभवतः है एक दो मैच में इनके बल्ले से बड़ा स्कोर देखने को आपके लिए मिल सकता है। इनके खिलाफ आठ मैचों की आठ इनिंग्स में तीन सौ अड़तालीस रन बनाए और तैंतालीस का एवरेज है। वहीं जॉनी बेयरस्टो की आप देख सकते हो चार मैच में चौरासी रन इन्होंने बनाए। और दोस्तों यदि प्लेयर बैटल के बारे में आपके लिए मैं बताऊं, जडेजा पर हावी रहते हैं दोस्तों। जडेजा की इन्होंने छत्तीस गेंदों में अट्ठावन रन बनाए, लगभग दस की रन रेट से डेविड वार्नर ने जडेजा के खिलाफ रन बनाए हैं। उसके अलावा दोस्तों ये चहार पर भी, जी हाँ दोस्तों दीपक चहार पर भी ये हावी रहते हैं। दीपक चहार की इकतालीस गेंदों में इन्होंने चौंसठ रन बनाए। तो आप इससे समझ सकते हो दोस्तों कि कितने अच्छी दोस्तों ये बल्लेबाजी करते हैं। उसके अलावा जॉनी बेयरस्टो आपके लिए स्ट्रगल कर सकते हैं, जी हाँ दोस्तों स्ट्रगल कर सकते हैं। किसके सामने? वो इमरान ताहिर के सामने या रविंद्र जडेजा के सामने स्ट्रगल करते हुए नजर आ सकते हैं जॉनी बेयरस्टो। आप इस बात को ध्यान में रखकर चलिए। और ग्रैंड लीग में काफी ज्यादा काम ये आने वाली है। स्मॉल लीग में आप इन्हें नहीं छोड़ सकते, मैं जानता हूं। स्मॉल लीग में आप इन दोनों को ड्रॉप नहीं कर सकते। यदि आप ड्रॉप करते हो तो आप बहुत रिस्क से खेलते हो दोस्तों। उसके अलावा केन विलियमसन, आप इन्हें अपनी टीम में ट्राई कर सकते हो। लास्ट मैच खेला छियासठ बनाए, उससे पहले इन्होंने सोलह बनाए थे। इनके खिलाफ आठ मैच में तीन सौ अड़तालीस रन है, जी हाँ दोस्तों, और लगभग तैंतालीस का इनका एवरेज है। डेविड वार्नर और दोस्तों एक साथ परफॉर्मेंस इनका है। अब बात करें विराट सिंह, विराट सिंह नंबर चार पर बल्लेबाजी करेंगे। आप देख सकते हो चार रन बनाए, इससे पहले मौका नहीं मिला था, एक मैच में और मौका मिला था तो इन्होंने ग्यारह रन बनाए थे। नंबर पांच पर केदार जाधव, केदार जाधव दोस्तों बहुत शानदार बल्लेबाज हैं, इन्हें नंबर चार पर भेजा जाए और एक दो गेंदबाज, एक दो ओवर गेंदबाजी भी कर कर दे सकते हैं। ये दोस्तों हालांकि डेविड वार्नर नहीं समझ रहे, हम समझ रहे हैं। अब बात करें दोस्तों यहाँ से अभिषेक शर्मा, अभिषेक शर्मा पांच रन कोई विकेट नहीं मिला। प्लेयर अच्छे हैं दोस्तों लेकिन परफॉर्मेंस नहीं दे पा रहे। विजय शंकर आप देख सकते हो ज्यादा कुछ इन्होंने खास नहीं किया। ग्रैंड लीग की चॉइस कहूंगा भाई राशिद खान को आप अपनी टीम में ट्राई कर सकते हो। और दोस्तों यदि आप थोड़ा रिस्क लेना चाहते हो तो स्मॉल लीग में भी आप इन्हें अपना as a captain vice captain try कर सकते हो। बात बाकी ग्रैंड लीग की तो दो से तीन टीमों में आप इन्हें as a captain vice captain रखिएगा, क्योंकि दोस्तों इनका टॉप ऑर्डर क्वेलेस होता है तो बल्लेबाजी भी आएगी। उसके अलावा गेंदबाजी से आपके लिए एक विकेट तो कम से कम निकालेंगे और इकोनॉमिकल गेंदबाजी करेंगे तो आपके लिए वहां भी पॉइंट देने वाले हैं। यदि दो से तीन विकेट मिल गए तो सोने पे सुहागा हो जाएगा। उसके अलावा जगदीशन सुचित लास्ट मैच में शानदार परफॉर्मेंस किया, इनकी टीम जीती तो इनकी वजह से ही जीती। जी हाँ दोस्तों इनकी वजह से ही जीती। इन्होंने विकेट भी निकाला एक और चौदह रन भी बनाए। उसके अलावा खलील अहमद विकेट नहीं मिला लास्ट मुकाबले में, उससे पहले तीन विकेट मिले थे। सिद्धार्थ कौल दो विकेट मिले, इससे पहले भी इन्हें एक विकेट मिला था। तो दोस्तों इनकी ओर से डेथ ओवर गेंदबाज हो जाते हैं, एक तो सिद्धार्थ कौल हो जाते हैं, राशिद खान भी एक आध ओवर अपना डेथ ओवर में कर कर देंगे और खलील अहमद, ये कुछ डेथ ओवर गेंदबाज आपके लिए मैंने यहाँ पर बता दिए हैं। चलिए अब तैयार कर लेते हैं हमारे Dream11 की टीम। लेकिन दोस्तों उससे पहले यदि आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक जरूर कर दें। सबसे पहले विकेट कीपिंग सेक्शन के बारे में बात करें तो जॉनी बेयरस्टो और महेंद्र सिंह धोनी। महेंद्र सिंह धोनी को तो स्मॉल लीग में लेने का कोई मतलब है नहीं, ग्रैंड लीग की आप एक आधा टीम में ट्राई कर सकते हो और कैप्टन वाइस कैप्टन ट्राई मत करिएगा। दोस्तों मैं जॉनी बेयरस्टो को अपनी टीम में ट्राई करूंगा। दोस्तों वीडियो को लाइक जरूर कर दें, लाइक करना बिल्कुल ना भूलें। अब बात करते हैं यहाँ पर बल्लेबाजी सेक्शन के बारे में। बल्लेबाजी सेक्शन के बारे में बात करें उससे पहले आज के क्वेश्चन के बारे में आपके लिए मैं बता देता हूं। दोस्तों आज का क्वेश्चन है कि इस मुकाबले में सबसे ज्यादा रन, जी हाँ दोस्तों ध्यान से सुनिएगा, सबसे ज्यादा रन किस बॉलर में पड़ेंगे। आप अपना जवाब दे सकते हो हैशटैग डीसीजी और दोस्तों उस बॉलर का नाम लिख सकते हो। जो सबसे पहले सबसे सही जवाब देगा, सुन सुन लीजिएगा टर्म एंड कंडीशन, जो सबसे पहले सबसे सही जवाब देगा दोस्तों उसके लिए हमारी तरफ से सौ रुपए का पेटीएम कैश बोनस मिलेगा। मैं आपके लिए बिल्कुल दोस्तों यहाँ पर स्क्रीनशॉट लेकर सबसे पहले जो जवाब देगा सही देगा उसका मैं आपके लिए शेयर हमारे Telegram channel पर करूंगा, तो प्लीज टेलीग्राम से जरूर जुड़ जाइएगा। तो दोस्तों यहाँ पर हम डेविड वार्नर को ट्राई करेंगे, फैफ डू प्लेसिस को ट्राई करेंगे, दोनों ही ओपन करते हुए नजर आ जाएंगे और दोनों ही अच्छे फॉर्म में हैं। और फैफ डू प्लेसिस तो खासकर बहुत अच्छे फॉर्म में है और आपके लिए स्मॉल लीग का कैप्टन वाइस कैप्टन भी अच्छी चॉइस ये हो जाते हैं। ग्रैंड लीग की तो कम से कम तीन से चार टीमों में आप इन्हें as a captain vice captain try करिएगा दोनों को ही। सुरेश रैना को यहाँ हम अवॉइड करेंगे क्योंकि हमारे पास कैडेट इशू आ रहा है। यदि आप कैडेट इशू फेस नहीं करना चाहते तो आप हमारा दोस्तों जो एप्लीकेशन है दोस्तों Gamezy, आप इसको डाउनलोड कर सकते हो। इसकी लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, आप बाहर जाकर डाउनलोड कर सकते हो। डाउनलोड कर कर कोड डालने की आपके लिए कोई ज़रूरत नहीं है। आप यहाँ पर देख सकते हो इसमें बहुत सारे गेम है, लाइव फैंटेसी भी है, सेकंड इनिंग्स का भी है और दोस्तों और भी सारे गेम हैं, तो आप इन्हें अपने प्ले कर सकते हो। आप यदि फर्स्ट टाइम डाउनलोड करते हो तो आपके लिए हंड्रेड रुपी कैश बोनस भी आएगा। उसके अलावा आपके लिए एक कॉन्टेस्ट फ्री में मिलेगा। जी हाँ दोस्तों, जो मेगा कॉन्टेस्ट रहेगा 20 लाख 25 लाख जिसकी प्राइस होगी उसमें आपके लिए फ्री एंट्री मिलेगी। आप इस मुकाबले में आपके लिए जो 25 लाख प्राइस है दोस्तों इसमें आपके लिए फ्री एंट्री मिलने वाली है। तो आप इसे डाउनलोड कर लीजिएगा, लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। डाउनलोड कर कर कोड डालने की जरूरत है नहीं, तो आप एक बार जरूर से ट्राई कर कर देखिएगा। इसकी टीम का फाइनल प्रीव्यू मैं हमारे Telegram channel पर आपके लिए प्रोवाइड करा दूंगा, तो प्लीज़ टेलीग्राम से जरूर जुड़ जाइएगा। चलिए बात कर लेते हैं यहाँ पर हम यहाँ पर बल्लेबाजी सेक्शन में। बल्लेबाजी सेक्शन में दोस्तों आपके लिए सुरेश रैना खेलेंगे, लेकिन जैसा कि मैंने बताया कैडेट इशू फेस कर रहा हूं, इस वजह से मैंने ट्राई नहीं कर पा रहा, तो मैंने अवॉइड कर कर चल रहा हूँ। यहाँ पर केन विलियमसन को ट्राई करूंगा। उसके अलावा दोस्तों मैं यहाँ पर ऋतुराज गायकवाड़ को, इनको ट्राई करने वाला हूँ। तो आपके पास यहाँ पर ऑप्शन कौन कौन से हो जाते हैं, अंबाती रायडू, आप इन्हें अपनी टीम में ट्राई कर सकते हो दोस्तों, और ग्रैंड लीग में तो आप इन्हें as a captain vice captain भी ट्राई कर सकते हो। उसके अलावा केदार जाधव आपके लिए अच्छा ऑप्शन हो जाता है। आप चाहो तो विराट सिंह को भी अपनी टीम में ट्राई कर सकते हो, ये भी आपके लिए अच्छा ऑप्शन है। विराट सिंह क्योंकि नंबर चार पर बल्लेबाजी कर रहा है दोस्तों, प्लेयर अच्छा है, काफ़ी अच्छी हिटिंग करता है, लेकिन अभी उतना परफॉर्मेंस दे नहीं पा रहा, IPL थोड़ा बड़ा लेवल हो जाता है। तो सभी के बारे में मैंने डिटेल आपके लिए दे दी। अब बात करते हैं ऑलराउंडर सेक्शन में। ऑलराउंडर सेक्शन में बात करें तो सर रविंद्र जडेजा को तो मैं अपनी टीम में बिल्कुल डेफिनेटली ट्राई करने वाला हूं। पिछले मैच में इनके से बहुत ज़्यादा प्रभावित हूं। और गेंदबाजी दोस्तों यहां पर दिल्ली की विकेट थोड़ी सी मदद कर सकती है, वो आपके लिए आफ्टर टॉस जो पिच रिपोर्ट आएगी ना दोस्तों तो टेलीग्राम पर प्रोवाइड करा दी जाएगी। इसलिए बोलता हूँ हाईली इंपोर्टेंट है आपके लिए टेलीग्राम ज्वाइन करना। तो आप यहाँ पर इन्हें अपनी टीम में ट्राई कर सकते हो। उसके अलावा सैम कुरन, सैम कुरन को आप ट्राई कर सकते हो, या इनकी जगह दोस्तों दीपक चाहर को ट्राई कर सकते हो। इन दोनों में से एक किसी को ट्राई कर सकते हो, वो डिपेंड आप पर करता है। यहाँ पर विजय शंकर, यदि दोस्तों इन्होंने परफॉर्मेंस कर दिया बल्ले से तो आपके लिए ठीक ठाक रन बनाकर दे सकते हैं। हालांकि लास्ट मैच में इन्हें लगातार डिमोट किया गया था, बहुत नीचे बल्लेबाजी कराई गई थी। अभिषेक शर्मा एक से दो ओवर गेंदबाजी कर सकते हैं और लगभग नंबर पांच पर बल्लेबाजी करेंगे। तो फिलहाल की स्थिति में यहाँ पर सैम कुरन को अपनी टीम में ट्राई करने वाला हूं। अब बात करते हैं बल्लेबाज बॉलिंग सेक्शन की। बॉलिंग सेक्शन में यहाँ पर राशिद खान को बाई डिफॉल्ट चॉइस रहने वाली है, तो इन्हें तो मैं ट्राई करने वाला हूं ही हूं। उसके अलावा बात करें दोस्तों यहाँ पर शार्दुल ठाकुर को ट्राई करूंगा। अब मेरे पास सोलह कैरेट बचे, मुझे दो प्लेयर लेना है। तो एक तो मेरे पास सिद्धार्थ कौल अच्छे ऑप्शन हो जाते हैं। उसके अलावा बात की जाए तो दोस्तों आपके पास सुचित जगदीशन सुचित अच्छा ऑप्शन है, और दोस्तों उनके बाद आपके पास यहाँ पर खलील अहमद, दोनों ही आठ कैरेट में अच्छे ऑप्शन हो जाते हैं। यदि आप इन दोनों में से किसी ट्राई करना चाहते हो तो इनको ले सकते हो, या अभिषेक शर्मा को यहाँ पर ले सकते हो, या फिर दोस्तों बल्लेबाजी सेक्शन में जाकर आप ट्राई करिए केदार जाधव को ट्राई कर सकते हो या विराट सिंह को ट्राई कर सकते हो। डिपेंड आप पर करता है आप किसे लेना चाहते हो। या आप एक चेंजेस ये कर सकते हो, यहाँ पर सैम कुरन को रिमूव करिएगा और दीपक चाहर को ले लीजिएगा। उसके अलावा अब आपके पास साढ़े आठ कैरेट बच जाते हैं, तो आप यहाँ पर दोस्तों ट्राई कर सकते हो अंबाती रायडू को। कुछ आप ऐसा कॉम्बिनेशन तैयार कर सकते हो। अब बात कर लेते हैं कैप्टन वाइस कैप्टन के बारे में। कैप्टन वाइस कैप्टन के बारे में बात करें तो दोस्तों मैं आपके लिए यहाँ पर चार ऑप्शन अभी प्रोवाइड कराऊंगा। चार ऑप्शन कौन है दोस्तों? Jonny Bairstow, Warner, Kane Williamson और फैफ डु प्लेसिस। ये चार ऑप्शन अभी मैं आपके लिए प्रोवाइड करा रहा हूं, लेकिन फाइनल कैप्टन वाइस कैप्टन दोस्तों आपके लिए टेलीग्राम पर मैं जरूर आपके लिए प्रोवाइड करा दूंगा। दोस्तों ये चार ऑप्शन चार ऑप्शन जो मैंने प्रोवाइड कराए हैं उनको ग्रैंड लीग में अलग अलग कॉम्बिनेशन में एक बार ट्राई कर कर जरूर देखेगा, आपके लिए बहुत अच्छी टीम बनकर तैयार होगी। और दोस्तों स्मॉल लीग के final captain vice captain after toss आपके लिए टेलीग्राम पर प्रोवाइड करा दूंगा। लिंक आपको टेलीग्राम की वीडियो को डिस्क्रिप्शन मिल जाएगी। वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।